और I B C mind summit में आपका स्वागत है। आज के इस खास कार्यक्रम में बहुत टाइट शेड्यूल में से समय निकाल कर आए हमारे साथ deepak baij साहब, जो कि छत्तीसगढ़ प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष हैं। बैज साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सवाल वैसे आपसे बहुत सारे हैं, लेकिन आपका समय इतना टाइट है, फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि सवालों की जो है सीरीज बनी रहे। पी सी सी के कंधों पर, आपके कंधों पर एक बड़ा भार है। एक पी सी सी थे जिन्होंने पाँच साल की सरकार दी, भूपेश बघेल साहब ने। अब दूसरे पी सी सी हैं, दोहरा पाएंगे?
हाँ, ये सच्चाई है
जी।
कि वर्तमान मुख्यमंत्री और पूर्व पी सी सी अध्यक्ष माननीय भूपेश बघेल जी ने कड़ी मेहनत से सरकार बनाई छत्तीसगढ़ में, और इस समय पी सी सी अध्यक्ष होने के नाते बड़ी जवाबदारी मिली है। काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, और इस समय सबसे बड़ी ताकत हमारे पास सरकार है और सरकार की योजनाएं जनता के लिए बेहतर है, इसलिए हम उन योजनाओं के दम पर जो हमारी सरकार ने, कांग्रेस की सरकार ने काम की है, उनके दम पर हम लोग छत्तीसगढ़ में सरकार बनाएंगे और पूरी एकजुटता साथ, पूरी मेहनत साथ हम लोग काम कर रहे हैं। हमें छत्तीसगढ़ में सरकार दोबारा बनाने में कहीं भी, भी इसमें दो मत नहीं है।
योजनाएं तो है, लेकिन संगठन थोड़ा सा कहीं ना कहीं कोई इधर कोई उधर जा रहा है, सरगुजा अलग जा रहा है, बस्तर अलग जा रहा है, मैदान अलग जा रहा है।
बिल्कुल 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल सरगुजा से लेके बस्तर तक, मानपुर मोहल्ला से लेके सरायपाली रायगढ़ तक पूरे एक है अभी, और एक होके काम कर रहे हैं, मिलके काम कर रहे हैं, सब लोग टीम वर्क काम कर रहे हैं, इसलिए कहीं पे भी हम लोग को कहीं कोई दिक्कत नहीं है। सत्ता और संगठन दोनों मिलके काम कर रहे हैं और दोनों के दम पर हम इस समय सरकार लाएंगे।
आप ही का एक सर्वे है, बताया जाता है कि उसमें करीब सैंतीस अड़तीस विधायकों की स्थिति खराब है, तो बड़ी सर्जरी करनी पड़ेगी दीपक जी, कर पाएंगे? साहस जुटाना पड़ेगा बहुत।
नहीं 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 नहीं, इतने विधायकों का परफॉर्मेंस खराब है ऐसा नहीं है। कुछ जगह में कमजोर है, उसको सुधार करने की आवश्यकता है। जहां कमजोर है वहां पे सुधारेंगे और जहां ठीक करने की जरूरत है वहां ठीक करेंगे। तो जहां कड़ा डिसीजन लेना है पार्टी वहां कड़ा डिसीजन भी लेगी, क्योंकि हमको मेन मकसद है छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ महतारी की सेवा करना है और इतनी बेहतर योजना बनी है, उन योजनाओं का लाभ जनता को मिल रहा है। तो इन योजनाओं को और हम आगे जब दोबारा सरकार में आएंगे तो इसको बेहतर तरीके से हम कर रहे हैं, इसलिए हम लोग को जहां कड़ा डिसीजन लेना पड़े हम बिल्कुल लेंगे।
लेकिन कब लेंगे? अब तो टाइम आ गया चुनाव के, बिल्कुल दहलीज पर खड़े हैं आप, तो कुछ संख्या तो पता चल गई होगी, दस विधायक, बीस विधायक, पच्चीस विधायक, कितने काटेंगे, कितने काटेंगे?
हाँ, चल रहा है, हमारी हमारे टिकट की प्रक्रिया चल रही है। हाँ बिल्कुल, वो तो हम लोग के दिमाग में है, वो तो दिमाग में है, लेकिन अभी तो इसमें बोल पाना भी संभव नहीं है, संभव नहीं।
कुछ संख्या होगी दहाई में, इकाई में, दहाई में तो कटेंगे,
ये तो अंदर की बात है, ये तो अंदर की बात है, ये तो रणनीति है, उसको अभी ओपन नहीं करेंगे, लेकिन हम लोग के दिमाग में है कि क्या करना चाहिए।
अंदर की बाहर ही तो है ना। अब क्या बचा चार दिन पांच दिन आचार संहिता जानी। अच्छा, देश में आपने एक गठबंधन बनाया, कांग्रेस उसको लीड कर रही है, जिसको मोदी कहते हैं इंडिया अलायंस, आप कहते हैं इंडिया, तो इसको लेकर के कुछ छत्तीसगढ़ में भी इसका कुछ रिफ्लेक्शन दिखेगा?
नहीं, इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। छत्तीसगढ़ में तो कांग्रेस अकेले के दम पर लड़ेगी और सरकार भी बनाएंगे। इंडिया अलायंस का मेन मकसद है कि आगामी लोकसभा चुनाव के लिए और मोदी सरकार को देश से बाहर करना है, बाहर करना है, ये हमारा मेन मकसद है। इसलिए इंडिया गठबंधन हुआ है और ये गठबंधन मजबूती के साथ काम कर रही है और प्रधानमंत्री इस गठबंधन से कहीं ना कहीं डरे हुई है।
बाहर करना है तो थोड़ा बड़प्पन दिखाना पड़ेगा। छत्तीसगढ़ में भी आपको आम आदमी पार्टी को एक आध सीट तो देना पड़ेगी।
नहीं देखिए, यहाँ यहाँ या बी एस पी तो अभी पूरी तरह से क्लियर उनका कॉन्सेप्ट है नहीं।
बसपा की दो सीटें हैं, उनको भी बढ़ाइए अगर आपको बढ़ाना है जी।
जब बी एस पी क्लियर कॉन्सेप्ट अगर करती तो अलग चीज है। उसके बाद यहाँ पे आम आदमी पार्टी का कोई वर्चस्व तो है नहीं, वो तो अभी किसी भी सीट में, एक सीट पे भी कहीं इतना मजबूत है ऐसा कहीं दिख नहीं रही है।
तो बदले में दिल्ली में वो नहीं देंगे, वहां वो कहते हैं कांग्रेस का कोई वजूद नहीं है, फिर आपका वजूद भी बहुत जगह नहीं है। ऐसे कैसे होगा?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, नहीं कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं।
बड़े भाई बनिए, कुछ तो कुछ तो दीजिए।
अगर लड़ना चाहे दिल्ली में आम आदमी पार्टी लड़ सकती है, उसको कोई मना नहीं किया।
फिर इंडिया का इंडिया का क्या होगा, फिर गठबंधन क्या होगा, गठबंधन का क्या होगा अगर वो अलग लड़ेंगे?
लेकिन देखिए, गठबंधन मैंने कहा, स्पष्ट तौर पर कहा कि गठबंधन का मेन मकसद है देश के चुनाव के लिए, लोकसभा आने वाले आने वाला दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के लिए हमारा मेन इंडिया गठबंधन रहेगा, जहां हर स्टेट में कहीं ना कहीं दूसरे दलों की सरकार है, उन सरकारों के साथ मिलकर हमको देश में सरकार बनाना है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार को बाहर करना, ये हमारा मेन मकसद है।
ठीक है। अच्छा, एक सवाल बड़ा बार बार जहन में आता है, deepak baij की नज़र में सबसे महत्वपूर्ण कौन है, कांग्रेस का एक छोटा सा कार्यकर्ता या प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल?
देखिए, मेरे लिए तो सबसे बड़ा महत्वपूर्ण है दोनों। प्रदेश का किसी बूथ में काम करने वाला वो कार्यकर्ता मेरे लिए उतनी महत्वपूर्ण है और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी महत्वपूर्ण है, दोनों महत्वपूर्ण इसलिए क्योंकि उन्होंने छत्तीसगढ़ में इस पांच साल की सरकार में बेहतर काम किए। हर मतलब गांव से, गरीब से, किसान से, युवाओं से, मजदूरों से, आदिवासियों का हर हर तबके के लोगों के लिए उन्होंने बेहतर योजनाएं चलाई। उसी का नतीजा है गांव गरीब तक हमारी सरकार की योजनाएं पहुंच पाई। और दूसरी कार्यकर्ता जो गांव गरीब, जो गांव स्तर में काम करने वाला, वो कार्यकर्ता इसलिए जरूरी है कि उनके दम पर आज हमारी सरकार बनी हुई है, वो भी हमारे लिए जरूरी है, इसलिए दोनों हमारे लिए जरूरी है।
दीपक जी, बी जे पी ने देश को आदिवासी राष्ट्रपति दे दिया, तो क्या deepak baij की कांग्रेस क्या प्रदेश को एक आदिवासी मुख्यमंत्री दे सकती है?
<laughs> देखिए, कुल मिलाकर काम होना चाहिए। आज हमारी सरकार में क्या काम नहीं हो रही है कि आदिवासियों की? टाटा की जमीन वापस हुई, इमली टोरा महुआ का, इमली महुआ टोरा का दाम हमारी सरकार ने दी।
मतलब मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहिए, जरूरी नहीं है मुख्यमंत्री बनना। मतलब काम हो रहा है तो मुख्यमंत्री बनाने की जरूरत नहीं है आदिवासियों को, कोई आवश्यकता नहीं है।
मुझे नहीं लगता है कि अभी कोई आवश्यकता है, अभी मुझे नहीं लगता है कि कोई आवश्यकता है, क्योंकि देखिए रमन सिंह ने आदिवासियों को छलने का काम किया, उनकी सरकार ने आदिवासियों को शोषण किया, हमारी जमीन छीनने की कोशिश की, महुआ टोरा इमली सड़कों पर फेंका, आदिवासियों को उपेक्षित की। उन्होंने कहीं भी ऐसी बस्तर या सरगुजा में ऐसा कोई काम, लेकिन हमारी सरकार आने के बाद सबसे ज्यादा महत्व अगर देखेंगे पूरे प्रदेश में सबसे ज्यादा आदिवासियों को महत्व मिला और ये कहीं संभव हुआ है तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की जी के नेतृत्व में संभव हुआ है।
जी,
इसलिए मुझे नहीं लगता है कि अभी आ, इसकी कोई मांग है।
मतलब आदिवासी मुख्यमंत्री बनाना कांग्रेस के इरादे में नहीं है, दीपक बैज के इरादे में नहीं है ना, ऐसी कोई मांग आप कभी कर रहे हैं नहीं छत्तीसगढ़ में?
नहीं, हमने अभी तो अभी तो मुझे नहीं लगता है, अभी तो मुझे कहीं नहीं लग रहा है, क्योंकि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बेहतर काम कर रहे हैं, बेहतर काम कर रहे हैं, आदिवासियों के लिए सबसे ज्यादा काम कर रहे हैं, इसलिए हमें कहीं नहीं लगता ऐसा।
जी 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 deepak baij विधानसभा लड़ेंगे?
अभी तो पार्टी तय करना है।
अगर मान लीजिए लड़ना पड़ा तो आपकी सीट पर तो राजमन बैठे हुए हैं और ऐसा मीडिया में खबरें आती है राजमन जी और आपके बीच में कुछ बहुत अच्छा नहीं है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं, दोनों हम लोग मित्र हैं, दोनों हम लोग मित्र हैं, ब्लॉक अध्यक्ष से दोनों उठकर आए हैं, इसलिए अब वो तो देखिए लास्ट टिकट का डिसीजन तो हाईकमान करता है, हाईकमान किसको देना है किसको नहीं देना है वो तो उनको तय करना है।
टिकट तो किसी का काटना पड़ेगा ना, टिकट तो काटना पड़ेगा ना उनका, अगर लड़ेंगे चित्रकूट ही लड़ेंगे ना।
मेरा मेरा भी मेरे के भी चुनाव लड़ना है नहीं लड़ना है, टिकट देना है नहीं देना, हाईकमान तय करेगा। हाईकमान का जो निर्णय हम तैयार है उसके लिए।
तो मुहूर्त आ गया चुनाव का, टिकटें कब जारी करेंगे? रोज हम लोग टकटकी लगा के बैठे रहते हैं, हमसे ज्यादा आपके कार्यकर्ता कब जारी करेंगे?
<laughs> सच्चाई है, सच्चाई है। आप लोग मीडिया वालों के सामने रोज फेस करना पड़ता है हम लोग को कि टिकट का लिस्ट कब आएगा, कब होने वाला है। देखिए हम लोग टिकट वितरण में लगभग पूरी प्रक्रिया कंप्लीट कर ली है। स्क्रीनिंग कमेटी का बाकी है और सी ई सी का बाकी है, दो प्रक्रिया बाकी है। कल स्क्रीनिंग कमेटी का भी बैठक हमारी हो जाएगी, फिर बच जाएगा सी ई सी का। जब भी सी ई सी बैठक होगा उसके बाद हम लोग टिकट डिक्लेयर कर देंगे।
जैसे शैलजा जी ने कहा था फर्स्ट वीक सितंबर में हम कर देंगे, एक महीने के करीब ऊपर निकल गया है, आई नहीं है टिकटें।
ठीक है, हम लोग प्रक्रिया में चल रहे हैं, हम लोग समय में चल रहे हैं, प्रक्रिया में चल रहे हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है।
आखिरी सवाल है, महिला आरक्षण जो पास हुआ है, आप सहमत हैं? ठीक किया है? कुछ और होना था इसमें?
देखिए महिला आरक्षण बिल आना चाहिए, इसमें मैं सहमत हूं, लेकिन कब? मोदी सरकार, भारतीय जनता पार्टी सरकार, केंद्र सरकार, अगर इसको मुझे लगता है पूरी तैयारी के साथ उनको आना चाहिए। आपके पास परिसीमन हुआ नहीं, आपके पास जनगणना हुआ नहीं, तो आरक्षण किस बेस पे देंगे आप?
पूरा मुकम्मल तौर पे नहीं लेके आए हैं, अधूरा लेके आए हैं, ऐसा कहना चाह रहे हैं।
आधा अधूरा लेके आए हैं, मतलब ये सीधा सीधा है।
तो आपने समर्थन क्यों किया?
आप आप लेके कब ये लेके कब आ रहे हो आप?
आपको आपको विरोध करना चाहिए था।
दो हज़ार उनतीस के बाद आप लागू होगा।
तो भाई आप समर्थन तो किया ना आपने, क्रेडिट भी तो ले रहे हो आप। आपके सारे नेता तो कह रहे हैं भाई ये तो हमारा बिल है,
नहीं, ये सच्चाई है। इस बिल को तो सबसे पहले शुरुआत तो कांग्रेस ने की है।
तो फिर उसमें बुराई क्या है?
बुराई इसलिए है दो हज़ार चौबीस में लागू होना चाहिए।
फिर बुराई क्या है?
हम तो बोल रहे हैं कल लागू कर दो।
तो आपने इस आधार पर विरोध क्यों नहीं किया? लोकसभा में तो आप एक में से देखिए, राज्यसभा में और महान वोट के साथ आए नहीं, लेकिन आपने उसको उसको पास क्यों होने दिया फिर?
बिल्कुल किए, बिल्कुल किए, बिल्कुल किए, बिल्कुल किए, बिल्कुल किए, हम लोगों ने किए। ये बिल कांग्रेस के, ये कांग्रेस कांग्रेस की देन है।
अगर आप असहमत हैं तो पास क्यों होने दिया?
देखिए, कोई चीज असहमति में भी सहमति बनती है, असहमति में सहमत बनती है।
जी
हम लोग महिला आरक्षण बिल के खिलाफ नहीं है, हमारी महिला आरक्षण बिल के हम समर्थन करते हैं, लेकिन लागू होना चाहिए दो हज़ार चौबीस में, दो हज़ार उनतीस के बाद क्यों?
चौबीस।
हमारा सवाल ये है कि आप दो हज़ार चौबीस में जब जाएंगे महिला आरक्षण बिल का मुद्दा लेकर जाएंगे, मतलब फिर एक जुमलेबाजी, फिर माता बहनों को बोलेंगे हमने आपके लिए आरक्षण लाया है, ये झूठ बोलकर उनको वोट लेने का प्रयास करेंगे। मेन मकसद ये है। तो आप बिना आधे अधूरे तैयारी के आप इतने जल्दबाजी क्यों कर रहे हैं? करना चाहिए तो पूरी तैयारी से करना चाहिए। दो हज़ार चौबीस में लागू कर देना, हम तो तैयार हैं, दो हज़ार चौबीस में लागू कर दें।
दीपक जी, टिकटें जो आएंगी उनमें रिफ्लेक्शन देखेगा, महिलाओं को तवज्जो देंगे deepak baij Congress से? कितनी टिकटें देंगे महिलाओं को?
इस समय इस समय संभवतः हमारे प्रभारी शैलजा मैम ने भी कह दिया है, और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम बीस टिकट महिलाओं को मिलना चाहिए हमारे प्रदेश में। ये लगभग पूरी हम लोग कोशिश कर रहे हैं और संभवतः ऐसा होगा।
पांच और बढ़ा दीजिए, कम से कम थर्टी थ्री परसेंट पूरा पहुंचा दीजिए।
कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जिस भी सीट में अगर कोई महिलाएं मजबूत है, जीत सकते हैं, क्लियर जीत सकते हैं, तो अगर ऐसा मापदंड में आते हैं, क्यों नहीं, बिल्कुल मौका मिलना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो दीपक जी कह रहे हैं कि जो कांग्रेस की लिस्ट आने वाली है अभी कुछ दिनों में, मुझे लगता है एक आध दो हफ्ते में दे देंगे आप, उसमें महिलाओं की भागीदारी बड़ी होने वाली है। इस मंच से, आईबीसी के माइंड समिट के मंच से वो ये कह रहे हैं कि कम से कम बीस से पच्चीस महिलाओं को कांग्रेस इस बार टिकट देने जा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। आ, एक सर आ, मैं चाहता हूं, क्या है आईबीसी चौबीस डिजिटल अब और भी ज्यादा सशक्त और हाइपर लोकल हो गया है। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में आ, ये अपनी ब्रांचेस फैला रहा है और लगातार नए चैनल्स को लॉन्च कर रहा है। आईबीसी चौबीस डिजिटल के अंडर अब हमारे मैदानी, सरगुजा और बस्तर संभाग के भी अलग अलग यूट्यूब चैनल्स बन गए। तो एक बार सर आप अपील कर दें कि इन चैनल्स को जो ऑडियंस है वो सब्सक्राइब कर ले तो आप आ, बहुत अच्छा होगा सर.
नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद आईबीसी ट्वेंटी पर आपके माध्यम से बहुत सारी चीज यूट्यूब और बहुत सारी चीज चैनल आपने शुरुआत की है। वैसे भी आप लोग की लोकप्रियता पूरे प्रदेश में है, प्रदेश के बाहर अन्य प्रदेशों में भी है, जो लगातार बढ़ रही है और जनता सुनती है हर टीवी चैनलों को, खासकर आईबीसी चैनल को, और आपके माध्यम से बहुत सारे ऐसे यूट्यूब और बहुत सारे चैनल चालू कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं।
Thank you so much sir. I B C twenty four का माइंड समिट का आज आप हिस्सा बने और हमें अपना वक्त दिया। Thank you so much.
जी जी, धन्यवाद धन्यवाद।